Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। I hope आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आप अपने रंग को निखारना चाहते हैं, अपने चेहरे के कलर को फेयर बनाना चाहते हैं और आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा ग्लो नहीं है, आपका चेहरा बहुत ज़्यादा डल सा दिखाई दे रहा है, आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा टेनिंग है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, तो आज का जो फेस पैक है, अगर आप अपने चेहरे पे बहुत प्यारा निखार लाना चाहते हैं तो आज का जो फेस पैक है आप ही के लिए है। अगर आप इसे लगाएंगे तो आपके चेहरे पे बहुत ही प्यारा निखार आ जाएगा, आपकी स्किन पे बहुत नेचुरल ग्लो आएगा और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फेयर दिखाई देगी। तो आप इस रेमेडी को यूज़ ज़रूर करें और इससे आपके चेहरे पे जो जितनी भी प्रॉब्लम है वो तो ठीक होगी, साथ में आपके चेहरे पे बहुत प्यारा निखार आने वाला है। तो फ्रेंड्स, इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स यूज किए हैं सारे नेचुरल हैं। आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। बहुत अच्छा निखार पाना चाहते हैं तो इस रेमेडी को अपने चेहरे पे लगा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ बेसन। फ्रेंड्स, बेसन जो है आपके चेहरे के कलर को फेयर बनाता है, दाग धब्बों को दूर करता है, जो चेहरे पे टेनिंग होती है उसे ठीक करता है, झाइयों को दूर करता है। तो यहाँ पे मैंने 1 चम्मच बेसन लिया है। उसके बाद 1 चम्मच यहाँ पे मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा। फ्रेंड्स, गेहूँ का आटा जो है आपके चेहरे के कलर को निखार देता है, आपकी स्किन पे स्क्रब का भी काम करता है और आपके कलर को फेयर बनाता है। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गेहूं का आटा लिया है, 1 चम्मच गेहूं का आटा लिया है, 1 चम्मच मैंने यहाँ पे बेसन लिया है। उसके बाद आधा चम्मच यहाँ पे मैं कॉफ़ी पाउडर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, कॉफ़ी पाउडर जो है आधा चम्मच लेना है, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। उसके बाद आपको इसके अंदर डालना है खट्टा दही। तो फ्रेंड्स, खट्टा दही जो है हमारे चेहरे के कलर को फेयर बनाता है, हमारी स्किन पे जो दाग धब्बों की प्रॉब्लम है उसे ठीक करता है और साथ में जो ये दही है हमारे चेहरे की झाइयों को दूर करता है। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे 2 से 3 चम्मच जो है खट्टा दही लिया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, आपको मिक्स करते जाना है और अगर आपको लगे कि दही थोड़ा कम है तो इसके अंदर आप थोड़ा दही और ले सकते हैं। इस रेमेडी को सभी स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तब भी आप इस फेस पैक को लगा सकते हैं। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसके अंदर 1 चम्मच शहद भी ले सकते हैं और अगर नॉर्मल स्किन है तो ये जो फेस पैक आज मैं बता रही हूँ आप इसे लगाएंगे, आपके कलर को फेयर बनाना अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा आपकी स्किन जो है थोड़ी सी फेयर दिखाई दे तो आप इस फेस पैक को ज़रूर लगाएं। आप पार्टी में, शादी में, कहीं में भी कहीं पे भी जा रहे हो तो आप इस फेस पैक को यूज़ करें और आप अपने कलर को फेयर बनता हुआ देखेंगे, अपने चेहरे पे निखार आता हुआ देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी है मैंने कर ली है मिक्स, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा फेस पैक बना है। और इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये क्रीम की तरह बन जाता है। बहुत अच्छा फेस पैक है सभी स्किन वालों के लिए और आप इसे अपने फुल बॉडी पे, अपने पूरे बॉडी पे भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर लगाएं। और फ्रेंड्स, ये जो फेस पैक है बहुत अच्छा होता है सभी स्किन वालों के लिए। तो अच्छे से मैंने कर लिया है इन सबको मिक्स। अब इसे पूरे चेहरे पे अप्लाई करना है। तो चलिए फटाफट से दिखाते हैं आपको लगाना कैसे है। तो फ्रेंड्स, इस फेस पैक को लगाने से पहले अपने फेस को अच्छे से वॉश करें, उसके बाद इसे पूरे चेहरे पे लगाएं। तो मैं इसे पूरे चेहरे पे लगा लेती हूँ।
तो मैंने इसे पूरे चेहरे पे लगा लिया है और इसे लगा के 15 मिनट के लिए छोड़ देना है। और जब 15 मिनट हो जाएं तो आपको अपने फेस को ठंडे पानी से धो लेना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत अच्छा ग्लो आया है, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो कर रही है। और ये जो फेस पैक है ना, आप इसे लगाएंगे तो आपको 7 दिन के अंदर बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करेगी और जितनी भी दाग धब्बों की, झाइयों की प्रॉब्लम है वो तो ठीक होगी, साथ में एक अच्छा निखार आएगा। तो ये रेमेडी जो है आप भी यूज़ करें और इसे आप हफ्ते में कम से कम 3 से 4 बार ज़रूर यूज़ करें। और अगर अच्छा रिज़ल्ट चाहिए तो आप एक बार 7 दिन कंटिन्यू यूज़ करें, उसके बाद आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। उसके बाद आप हफ्ते में 2 से 3 बार या फिर 3 से 4 बार ज़रूर लगाएं ताकि आपको भी अच्छा रिज़ल्ट मिले। और इस रेमेडी को यूज़ करेंगे तभी आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। आज का वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपका लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। और अगर चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।